बीएस येदियुरप्पा ने कर्नाटक के मुख्यमंत्री के रूप में ली पद की शपथ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट के तीन जजों की बेंच ने उनसे समर्थन पत्र की मांगी है कॉपी। इस मामले में सुप्रीम कोर्ट कल यानी शुक्रवार सुबह साढ़े दस बजे फिर से करेगी सुनवाई। केंद्र ने सुरक्षा बलों को दिया निर्देश, पवित्र रमजान के दौरान सुरक्षा बल नहीं चलाएँगे कोई अभियान। गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने जम्मू कश्मीर की मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती को दी इसकी जानकारी। केंद्र ने सुरक्षा बलों को दिया निर्देश, पवित्र रमजान के दौरान सुरक्षा बल नहीं चलाएँगे कोई अभियान। गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने जम्मू कश्मीर की मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती को दी इसकी जानकारी। ग्राम्य विकास योजनाओं को लागू करने में उत्तर प्रदेश बना देश में नंबर एक राज्य, केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने जारी की रैंकिंग। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने लंबे समय तक जेलों में बंद कैदियों के मुकदमे प्राथमिकता के आधार पर सुनने का लिया है निर्णय। एक जून 2018 से शुरू हो रहे ग्रीष्मावकाश में सुनी जाएँगी बंदियों की अपील। नमस्कार, मैं हूँ अर्चना ब्रजेश और अब समाचार विस्तार से। भाजपा नेता बीएस येदियुरप्पा ने आज कर्नाटक मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली। राज्यपाल वजुभाई बाला ने सुबह नौ बजे उन्हें राजभवन में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच शपथ दिलाई। इसके साथ ही बीएस येदियुरप्पा तीसरी बार कर्नाटक के मुख्यमंत्री बन गए। बीएस येदियुरप्पा के साथ अभी मंत्री के रूप में किसी भी विधायक ने शपथ नहीं ली है। अब उनके सामने विधानसभा में बहुमत साबित करने की चुनौती है। बहुमत साबित करने के लिए राज्यपाल ने उन्हें पंद्रह दिन का समय दिया है। बहरहाल बीएस येदियुरप्पा के शपथ लेते ही कर्नाटक में उनके समर्थकों और भाजपा कार्यकर्ताओं ने जश्न मनाया। मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद बीएस येदियुरप्पा ने मीडिया से कहा कि वो सदन के भीतर अपना बहुमत साबित कर देंगे और पूरे पांच साल तक सरकार चलाएँगे।
This one now because it is in the Supreme Court. No, but are you confident about it, sir? 101 percent I am going to get absolute majority and I will complete five years term.
Bhajpa अध्यक्ष अमित शाह ने कर्नाटक में येदियुरप्पा को मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद बधाई दी है। उन्होंने ट्वीट के जरिए कहा कि ये जीत सभी कन्नड़ वासियों की है, जिन्होंने कांग्रेस के विभाजनकारी और भ्रष्टाचार वाली राजनीति को उखाड़ फेंका है। अमित शाह ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मार्गदर्शन में नई सरकार लोगों की आकांक्षाओं को पूरा करेगी।
बीएस येदियुरप्पा के कर्नाटक के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने से पहले पूरी रात सूबे की राजनीति में कई दिलचस्प मोड़ देखने को मिले। कांग्रेस पार्टी और जेडीएस ने मिलकर सुप्रीम कोर्ट में राज्यपाल वजुभाई वाला के फैसले को चुनौती दी कि उन्होंने बीएस येदियुरप्पा को सरकार बनाने के लिए कैसे आमंत्रित कर दिया, जबकि उनके पास बहुमत के लिए पूरी संख्या है ही नहीं। इसके बाद रात में ही सुप्रीम कोर्ट में साथ ही तीन जजों की बेंच बैठी और दोनों की दलीलें सुनने के बाद कोर्ट ने राज्यपाल के फैसले पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। रात भर चले नाटकीय घटनाक्रम में सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश दीपक मिश्रा ने कांग्रेस जेडीएस की याचिका पर तीन न्यायाधीशों की एक बेंच का गठन कर मामले की तुरंत सुनवाई करने का फैसला किया। इस बेंच में justice Ashok Bhushan, justice S K Sikri और जस्टिस एम ए बोबडे ने मामले की सुनवाई की। वहीं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद येदियुरप्पा ने मुख्यमंत्री पद की शपथ तो ले ही ली है, लेकिन तीन जजों की बेंच ने उनसे समर्थन पत्र की कॉपी मांगी है। साथ ही यह भी कहा है कि वो इस मामले में कल यानी शुक्रवार सुबह साढ़े दस बजे सुनवाई करेगी। दरअसल राज्यपाल के फैसले के खिलाफ कांग्रेस और जेडीएस बुधवार रात को सुप्रीम कोर्ट पहुँचे थे। राज्यपाल ने उन्हें पंद्रह दिनों के अंदर बहुमत साबित करने को कहा है।
There was no hurry, according to me.
Bhajpa की ओर से कल सुप्रीम कोर्ट में पैरवी करने वाले वरिष्ठ वकील मुकुल रोहतगी ने अपना मत जाहिर करते हुए कहा कि राज्यपाल के फैसले के बाद सुप्रीम court को इस तरह रात में सुनवाई करने की जरूरत नहीं थी।
This the Supreme Court has power to undo if any wrong is done.
साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि सुप्रीम कोर्ट के पास ये शक्ति है कि अगर कोई गलत नजीर कायम हो रही है तो उसे रोका जा सके।
Now we will ask the clients to give us the papers, see what the position is, and then argue it tomorrow.
समाचार अभी और भी हैं, लेकिन पहले लेते हैं एक विराम।
पाँच साल, सात बार। छूटे ना टीका एक भी बार।
केंद्र सरकार ने सुरक्षा बलों से रमजान के पवित्र महीने में जम्मू कश्मीर में सुरक्षा अभियान नहीं चलाने को कहा है। गृहमंत्री राजनाथ सिंह ने राज्य की मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती को इस बारे में केंद्र के फैसले की जानकारी दी। उन्होंने कहा कि किसी हमले में जवाबी कार्रवाई के लिए सुरक्षा बलों को किसी आदेश की जरूरत नहीं होगी। गृहमंत्री ने उम्मीद जताई कि सरकार की इस पहल का सभी को सहयोग मिलेगा और रमजान के महीने में शांति बनी रहेगी।
रमजान का पाक महीना जम्मू कश्मीर के लिए सौगात लेकर आ रहा है। रमजान के महीने की शुरुआत से ठीक पहले केंद्र सरकार ने घाटी में सुरक्षा बलों को रमजान के दौरान कोई नया ऑपरेशन शुरू न करने के निर्देश दिए हैं। बुधवार को इस बारे में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने ट्विटर पर इसकी जानकारी देते हुए कहा, सरकार ने घाटी में सुरक्षा बलों को रमजान के दौरान कोई नया ऑपरेशन शुरू न करने के निर्देश दिए हैं। ये फैसला मुस्लिम समाज के शांतिप्रिय लोगों को शांतिपूर्ण माहौल में रमजान मनाने में मदद देने के लिए किया गया है। गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने खुद जम्मू कश्मीर की सीएम महबूबा मुफ्ती को भी इस संबंध में जानकारी दे दी है। हालाँकि केंद्र ने किसी आतंकी हमले की स्थिति में सुरक्षा बलों को आतंक के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करने की छूट भी दी है। एक अन्य ट्वीट में गृह मंत्रालय ने कहा, सुरक्षा बलों को कश्मीर में लोगों की सुरक्षा करने और खुद पर हुए हमलों का जवाब देने के लिए किसी भी तरह का फैसला लेने का अधिकार है और वो इसके लिए पूरी तरह से स्वतंत्र हैं। केंद्र सरकार ये उम्मीद करती है कि सभी लोग सुरक्षा की इस व्यवस्था में सहयोग करेंगे, जिससे कि मुस्लिम समाज के भाई बहन बिना किसी व्यवधान के रमजान के पाक महीने का जश्न मना सके। केंद्र सरकार के इस फैसले के बाद जम्मू कश्मीर की मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती ने भी इस फैसले के लिए पीएम मोदी और गृह मंत्री राजनाथ सिंह को धन्यवाद दिया है।
हमारे जो होम मिनिस्टर हैं राजनाथ जी की बहुत शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने इसमें ज़ाती दिलचस्पी ली और जो हमारा ऑल पार्टी मीटिंग में जो हमारे डिफरेंट पार्टीज और लीडर्स ने पार्टिसिपेट किया और एक राय आमा बनी कि सीज फायर होना चाहिए रमदान के मुकद्दस महीने में। और उम्मीद करती हूँ कि जो पाकिस्तान है वो भी इस सीज फायर का मुस्बत जवाब देंगे ताकि जो यहाँ मिलिटेंट्स हैं उनकी तरफ से भी माह रमजान की जो है मुबारक जो मौका है उसका एहतराम करते हुए वो भी इस सीज फायर का मुस्बत जो है रिस्पांस देंगे।
राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस प्रमुख उमर अब्दुल्ला ने भी इसका स्वागत करते हुए कहा कि अगर आतंकवादियों ने इसका समुचित जवाब नहीं दिया तो ये साबित हो जाएगा कि वो लोगों के दुश्मन हैं। गौरतलब है कि जम्मू कश्मीर की सीएम महबूबा मुफ्ती ने 9 मई को एक सर्वदलीय बैठक के बाद रमजान के महीने में केंद्र के सामने घाटी में एक तरफा सीज फायर करने का प्रस्ताव रखा था। केंद्र सरकार का मानना है कि पिछले कुछ सालों से रमजान के इस पवित्र माह में भी आतंकवादियों ने भारत में ही नहीं, विश्व के अन्य भागों में भी भारी खून खराबा किया है। इससे सच्चे इस्लाम के मार्ग पर चलने वाले शांति प्रिय मुसलमान और अन्य समाज को भारी यातनाएँ सहनी पड़ी हैं। सरकार चाहती है कि रमजान माह के दौरान समाज के सभी वर्गों, विशेषकर शांति प्रिय मुस्लिम समाज को किसी संकट और कठिनाई का सामना न करना पड़े। इसके लिए ये जरूरी है कि सभी शांति प्रिय लोग मिलकर आतंकवादियों को अलग थलग करें और हिंसा की राह पर गुमराह लोगों को शांति के मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करें। केंद्र सरकार की कोशिश है कि कश्मीर में आतंक और हिंसा विहीन वातावरण बने, शांतिप्रिय रूप से रमजान मनाने का समुचित माहौल तैयार हो और आतंकवादी मुस्लिमों की धार्मिक भावनाओं का शोषण न कर सके।
आज से मुबारक महीने रमजान की शुरुआत हो गई है। रोजेदारों ने आज पहला रोजा रखा। पाक महीने रमजान का चाँद कल दिखाई देने के बाद रोजेदारों में खुशी दिखाई दी। इससे पहले कल मरकजी चाँद कमेटी के अध्यक्ष मौलाना खालिद रशीद फिरंगी महली ने चाँद निकलने की घोषणा करते हुए लोगों को मुबारकबाद दी।
नहीं आज 16 मई को हिंदुस्तान के कई शहरों में आम रोयत हुई है, जिसकी बुनियाद पर दिल्ली में इमारत शरिया ने चाँद होने की तस्दीक की है। लिहाजा लखनऊ में भी इस बात का ऐलान किया जाता है कि कल यानी सत्रह मई को पहला रोज़ा पूरे मुल्क में इंशाअल्लाह रखा जाएगा।
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रमजान के मौके पर देशवासियों को मुबारकबाद दी है। उत्तर प्रदेश ग्रामीण विकास योजनाओं को सफलतापूर्वक लागू करने में देश में नंबर एक राज्य बन गया है। इस संदर्भ में केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने रैंकिंग जारी की। प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना में प्रदेश में लक्ष्य के सापेक्ष पिचासी प्रतिशत आवासों का निर्माण कर देश में पहला स्थान प्राप्त किया। वहीं रोजगार सृजन के मामले में मनरेगा के तहत सर्वाधिक रोजगार भी उत्तर प्रदेश में सृजित हुए। वहीं स्वच्छ पेयजल और राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन में भी प्रदेश नंबर एक पर रहा है। प्रदेश के ग्राम्य विकास मंत्री डॉक्टर महेंद्र सिंह ने DD News से खास बातचीत में कहा है कि प्रधानमंत्री की सोच के अनुरूप चलकर प्रदेश को उनतीसवें से पहले स्थान पर विभाग को लाने का काम किया गया है।
निश्चित रूप से हमको लगता है कि पूरे भारत के अंदर उत्तर प्रदेश ग्राम विकास विभाग के भारत सरकार की जो सबसे महत्वपूर्ण महत्वाकांक्षी योजना प्रधानमंत्री जी का कि हर गरीब का हो घर अपना, योगी जी का जो मार्गदर्शन प्राप्त हुआ, उनकी प्रेरणा प्राप्त हुई, उसी के तहत हम लोग इसके कर पाए। पूरे विभाग के सभी अधिकारियों ने मिलकर के इस काम को किया और मैं सबको इसके लिए बधाई भी देना चाहता हूँ। और इसी के तहत हमने एक नए अभियान के तहत व्यवस्था बनाई है कि अच्छा काम करने वाले को अच्छा स्थान मिलना चाहिए। ट्रांसफर में ट्रांसपेरेंसी कैसे आ सकती है, इसका एक अभिनव प्रयोग ग्राम विकास विभाग ने शुरू किया। हमको लगता है कि आज़ादी से लेकर के अभी तक उत्तर प्रदेश में कोई विभाग कभी नहीं और देश में भी कहीं ऐसा उदाहरण सुनने को नहीं मिलता है कि सबको एक साथ बुला करके उनकी रेटिंग करके और चॉइस के आधार पर पोस्टिंग देना और सारी मीडिया के लोगों के समक्ष इस कार्रवाई को संपादित करना।
इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ग्रीष्मकालीन अवकाश में एक नई पहल की शुरुआत की है। इस दौरान लंबे समय से जेलों में बंद कैदियों के मुकदमे निपटाने की तैयारी इलाहाबाद हाईकोर्ट ने की है। सभी संबंधित वकीलों से कहा गया है कि 25 मई तक पाँच वर्ष से अधिक समय से जेल में बंद कैदियों की अपील के ब्यौरे के साथ विशेष कार्याधिकारी आपराधिक को अर्जी दे दें, ताकि ऐसी अपीलों की छुट्टी में सुनवाई की जा सके, जिससे बंदियों को न्याय मिल सके।
देखिए, पूरे देश में यह बिंदु बहुत गंभीरता से विचार किया जा रहा है कि देश भर के न्यायालयों में जो लंबित मुकदमे हैं उन्हें किस प्रकार से निस्तारित किया जाए। इलाहाबाद हाईकोर्ट एशिया का तीसरा सबसे बड़ा हाईकोर्ट होने के नाते यहाँ पे भी क्रिमिनल अपील्स बहुत भारी संख्या में आज भी लंबित हैं। तो इस बार पहली बार एक अनूठी पहल करते हुए हमारे माननीय मुख्य न्यायाधिपति महोदय ने एक फैसला लिया कि ऐसे जितनी भी अपीलें हैं जिनमें व्यक्ति पाँच वर्ष से ज्यादा समय तक जेल में निरुद्ध रह चुका है, ऐसे मुकदमों में न्यायालय की तरफ से अगर वह व्यक्ति एप्लीकेशन देता है तो प्राथमिकता के आधार पर ऐसी अपीलों की सुनवाई माननीय न्यायालय में छुट्टियों के दौरान होगी।
लखनऊ होटल टूलिप में यूनिसेफ व स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के संयुक्त तत्वावधान में पीसीवी के विस्तार के लिए मीडिया कार्यशाला का आयोजन किया गया। मीडिया कार्यशाला का उद्घाटन स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण महानिदेशक नीना गुप्ता ने किया। मीडिया कार्यशाला में दूसरे चरण के लिए लखनऊ, बाराबंकी, हरदोई, फैजाबाद, गोंडा एवं बस्ती में नियमित टीकाकरण के लिए चयनित किया गया है। प्रदेश के 12 जिलों में न्यूमोकोकल कॉन्जुगेट वैक्सीन यानी पीसीवी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में मुफ्त प्रदान की जाएगी। नीना गुप्ता ने बताया कि ये टीके केवल प्राइवेट तौर पर ही उपलब्ध थे। भारत सरकार द्वारा अब इनको सरकारी अस्पताल एवं ग्राम स्तर पर पीसीवी के टीके मुफ्त उपलब्ध कराए जाएँगे।
इसका उद्देश्य है हमारे देश में जीरो से फाइव इयर्स की एज में डायरिया और निमोनिया दो बीमारियों की ज़्यादा प्रिवलेज है। इन दोनों बीमारियों से रोकने के लिए इन दोनों की वैक्सीन की ज़रूरत महसूस हुई। तो पहले पिछले साल हम लोगों ने छह जिलों को कवर किया था, अब इस साल हमें भारत सरकार के निर्देश से छह जिलों को और आच्छादित करने का निर्देश मिला है। निमो और डायरिया के लिए हम ओ आर एच वगैरह देते हैं, जिंक देते हैं, उसकी भी वैक्सीन रोटा वायरस अभी दो एक महीने बाद लॉन्च होने वाली है।
सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग की योजनाएँ दिव्यांगजनों के लिए वरदान साबित हो रही हैं। इस दिशा में कार्य कर रहे भारत सरकार के मिनी रत्न सार्वजनिक उपक्रम भारतीय कृत्रिम अंग निर्माण निगम यानी एलिम्को का विशेष योगदान है। एलिम्को द्वारा दिव्यांगजनों के सामाजिक एवं आर्थिक पुनर्वास तथा सुगम जीवन यापन हेतु उन्हें कृत्रिम अंग एवं सहायक उपकरण प्रदान किए जा रहे हैं। इसके अतिरिक्त एलिम्को बीपीएल श्रेणी के वरिष्ठ नागरिकों के लिए भी जीवन सहायक उपकरणों का निर्माण एवं निःशुल्क वितरण करता है। एलिम्को में कार्यरत सेंटर प्रभारी प्रियंका सिंह ने बताया कि एलिम्को में आने वाले दिव्यांगजनों के लिए समर्पण भावना से लोग कार्य करते हैं। यहाँ आने वाले दिव्यांगजनों को जरूरत के अनुसार कृत्रिम अंग, ट्राईसाइकिल, व्हीलचेयर, कान की मशीन, अंध छड़ी इत्यादि अनेक उपकरण एलिम्को द्वारा प्रदान किए जाते हैं। उन्होंने बताया कि अपनी स्थापना से अब तक एलिम्को द्वारा लगभग 45 लाख दिव्यांगजनों को लाभान्वित किया जा चुका है।
डेली हमारे एपीओसी में अलग अलग टाइप के दिव्यांगजन आते हैं, जिन लोगों, जिनका हम यहाँ पर पहले परीक्षण किया जाता है। परीक्षण करने के बाद हम लोग ये डिसाइड करते हैं कि उन लोगों को किस तरह का उपकरण प्रदान किया जाना है। कुछ पेशेंट होते हैं जिन लोगों का एम्पुटेशन हुआ रहता है, उन लोगों को हम घुटने से नीचे, घुटने से ऊपर का कृत्रिम अंग प्रदान करते हैं। भारत सरकार की योजनाओं के अंतर्गत उनके साथ असिस्टेड डिवाइस जैसे कि व्हील चेयर, ट्राईसाइकिल, क्रचेस वगैरह जो होती हैं, कैलिपर, वो भी हम दिव्यांगों को उनके परीक्षण के बाद ये प्रदान करवाते हैं।
जिला प्रशासन की मदद से हम दिव्यांगों को सूचित करते हैं और निर्धारित तिथि और स्थल पर उनका परीक्षण कर उनके लिए जो भी उपयुक्त उपकरण है उसके लिए एलिमको में रिहेबिलिटेशन काउंसिल ऑफ इंडिया के जो सर्टिफाइड प्रोफेशनल्स हैं, जिन्हें हम प्रोस्थेटिक एंड ऑर्थोटिक एक्सपर्ट्स बोलते हैं, वो हमारे पास हैं, वो उनका परीक्षण करते हैं, है वो उन्हें प्रिस्क्राइब करते हैं।
अब हम को आए और मुझको मेरा पैर नौ हज़ार दो में कटा, मैं यहाँ पर आया, मुझको पैर मिला, हमको चलने फिरने के लिए आराम मिली। हम यहाँ पर आए थे, हमारा पुराना पैर खराब हो गया, जिससे मुझको दस दिन पहले आए थे, मुझको नया पैर मिला। नए पैर से मुझको पहले से चलने में आराम।
सन सोलह में मेरा पैर कट गया था। राम सिंह फैक्ट्री में ड्यूटी कर रहे थे तो वहीं सरिया लग के पैर स्टेट में कट गया था। मैं बहुत परेशान था जब से मैं एलिम्को में नाम सुना कि यहाँ पैर बनते हैं, मैं आया यहाँ पर। एक बार मेरे कागज़ लग गए, दूसरी बार आए मेरा पैर बन गया। मैं बहुत अच्छी तरह से पहले से ज़िंदगी से ज़िंदगी से बहुत अच्छी तरह जी रहे हैं।
समाचार अभी और भी हैं, लेकिन पहले लेते हैं एक विराम।
दिमागी बुखार जानलेवा है। ये ज्यादातर गंदगी से फैलता है। गाँव और घर में साफ सफाई रखकर इससे बचा जा सकता है।
मौसम विभाग ने अगले ढाई घंटे यानी साढ़े नौ बजे तक मथुरा, आगरा, अलीगढ़, गाजियाबाद, गौतम बुद्ध नगर, बागपत और आसपास के कुछ क्षेत्रों में आंधी, पानी, तूफान की संभावना व्यक्त की है। इसके अलावा मौसम विभाग ने अगले 48 घंटों के लिए चेतावनी जारी की है। चेतावनी के अनुसार कल सुबह साढ़े आठ बजे तक रामपुर, मुरादाबाद, बिजनौर, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और कल सुबह साढ़े आठ बजे से लेकर 19 मई सुबह साढ़े आठ बजे तक सिद्धार्थनगर, कुशीनगर, महाराजगंज और इसके आसपास के क्षेत्रों में कुछ जगहों पर धूल भरी आंधी पानी की संभावना व्यक्त की है।
जनपद बलरामपुर में खाद की कालाबाजारी रोकने हेतु खाद की छह दुकानों पर POS point of sale machine द्वारा आधार फीडिंग करके किसानों को खाद, कीटनाशक एवं बीज दिया जा रहा है, जिससे किसानों को जहाँ लंबी लाइनों में लगने से छुटकारा मिला है, वहीं खाद की कालाबाजारी करने वाले फर्जी किसान अब नहीं दिखाई दे रहे हैं। किसानों ने बताया कि पहले खाद के लिए सुबह से शाम तक लाइन लगाना पड़ता था और बहुत दिक्कत होती थी। अब आधार दिखाकर अंगूठा लगाने से तुरंत खाद मिल जाती है। खाद विक्रेता भी पॉश मशीन से खाद बिक्री को आसान बता रहे हैं। इफ्को विक्रय केंद्र के विक्रय अधिकारी ने बताया कि इससे जहाँ वास्तविक किसानों को लाभ मिल रहा है, वहीं कालाबाजारी पर अंकुश लगा है। उन्होंने कहा कि कभी कभी सर्वर फेल हो जाने पर थोड़ी दिक्कत जरूर आती है, लेकिन किसान भी नेटवर्क आने तक इंतजार कर लेता है।
मेंटेन होता है उसका स्टॉक, सबसे पहला बात तो ये रहता है, और जो रेट तो बिकना है वो तो बिकेगा ही। तो स्टेक स्टॉक उसका मेंटेन रहता है, कितना बोरी है कितना क्या, खट से इसी मशीन से सारा चीज़ पर।
पीओएस मशीन जो है ये ग्राहक के लिए, कंज्यूमर के लिए बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन इसमें कहीं एक एक प्रॉब्लम आ रही है कि मौके पर जैसे एक ग्राहक खड़ा हुआ है तो इसमें कनेक्टिविटी की बहुत बड़ी प्रॉब्लम आती है, नेटवर्क कहीं कहीं नहीं कैच करता है, तो आधे आधे घंटे किसान को खड़ा रह जाना पड़ता है, और वरना ये हर पॉइंट के लिए किसान के लिए फ़ायदेमंद है, हमारे लिए भी है।
कार्ड लगाते हैं, अंगूठा लगाते हैं, उसके बाद ये अपना पर्ची निकालता है। इससे गड़बड़ी होने का चांस नहीं है। जब सर्वर चला जाता है कभी कभार तब दिक्कत होती है, लेकिन उसके बाद भी जब रुके रहते हैं, जब सर्वर आ जाता है तो किसानों को खाद दिया जाता है। तो रुका है इससे। जी हाँ, इससे जिसके पास आधार होगा वही पाएगा, फर्जी वाले नहीं पाएँगे सर्वर से।
मेरठ के स्कूली बच्चे अब गर्मियों की छुट्टियों में मौज मस्ती के साथ होमवर्क में गंगा को स्वच्छ बनाने पर निबंध लिखेंगे तथा एक पौधा अपने घर में लगाकर उसकी देखभाल करके उसका फोटो खींचकर उस पर एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट तैयार करेंगे। बच्चे जब छुट्टियों से वापस स्कूल आएँगे तब गंगा स्वच्छता निबंध और उस पौधे के फोटो और रिपोर्ट को स्कूल में जमा करेंगे, जिस पर उन्हें अंक भी दिए जाएँगे। गंगा हरीतिमा अभियान के अंतर्गत वन विभाग व जनहित फाउंडेशन द्वारा जेएस एकेडमी में एक कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि डीएफओ आदित्य शर्मा ने बच्चों को गंगा स्वच्छता की शपथ दिलाई। बच्चों को गंगा हरीतिमा अभियान की जानकारी दी गई। स्कूली बच्चों ने भी पहली बार अपने होमवर्क में गंगा स्वच्छता को पाकर और एक वृक्ष लगाने के प्रोजेक्ट को सम्मिलित करने पर खुशी जाहिर की और हस्ताक्षर अभियान से गंगा संरक्षण का संकल्प लिया।
एक व्यक्ति एक वृक्ष अभियान में अभी जो समर हॉलिडेज हो रहे हैं उससे पहले हम बच्चों को एक एक पौधा देंगे। 500 कंसेंट फॉर्म्स आज प्रिंसिपल मैम ने मुझे हैंडओवर किए हैं और उन 500 प्लांट्स के पे बच्चे होमवर्क रखेंगे कि उस प्लांट को उन्होंने किस दिन प्लांट किया, उसकी ग्रोथ स्टैटिस्टिक्स को वो नोट करेंगे, उसके ऊपर एक एसे लिखेंगे। ये सब लिख करके एक प्रोजेक्ट फॉर्म में वो जब समर हॉलिडेज खत्म होंगे उसके बाद लेकर के आएँगे और स्कूल में देंगे। पहली बार ऐसा अभी तक फर्स्ट स्कूल है जिसने ये एक्सेप्ट किया है और वो इसको इस माध्यम से कर रहे हैं। तो ये एक बहुत अच्छी पहल है कि बच्चों में ही एक व्यक्ति एक वृक्ष अभियान के माध्यम से इकोलॉजी को प्रोटेक्ट करना, अपनी बायोडाइवर्सिटी को प्रोटेक्ट करने का एक संदेश मिलेगा, शिक्षा मिलेगी।
हमें स्कूल में पहली बार हॉलीडे होमवर्क में स्कूल द्वारा दिए गए पौधे पर रिपोर्ट तैयार करनी है और उस पर ऐसे लिखना है। हमने आज ही शपथ ली है कि हम गंगा मित्र के रूप में रूप में कार्य करेंगे और हम अपनी गंगा को स्वच्छ बनाएँगे, उसको प्रदूषित नहीं करेंगे और हम और बच्चों को भी इसके लिए प्रेरित करेंगे। हम सभी इको क्लब के मेंबर्स गंगा हरितिमा अभियान में अपना पूर्ण रूप से योगदान देंगे।
बस्ती ज़िले में प्रधानमंत्री आवास योजना के साथ लाभार्थियों को केंद्र सरकार की चार योजनाओं गैस कनेक्शन, विद्युत कनेक्शन, शौचालय के साथ साथ स्नान घर का निर्माण कराया जा रहा है। ज़िले में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत सोलह हज़ार तीन सौ इक्यानवे आवास बनने हैं, जिनमें से पंद्रह हज़ार दो सौ बासठ आवास पूरे हो गए हैं। आवास के लिए पात्रों को एक लाख बीस हज़ार रुपए तीन किस्त में दिए जाते हैं। साथ ही स्वच्छ भारत अभियान के तहत सभी लाभार्थियों को शौचालय भी दिया गया है। धुएँ से बचाव के लिए उज्ज्वला योजना के तहत पिचासी प्रतिशत लोगों को गैस कनेक्शन भी दिया गया है। इसके साथ ही विद्युत कनेक्शन भी दिया जा रहा है। 8,500 लोगों को फ्री गैस कनेक्शन भी दिया गया है। साथ ही इन लाभार्थियों को 90 दिन की मनरेगा की मजदूरी भी दी जाती है, जिससे वो खुद के घर के काम करके देखरेख भी कर सकें।
प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के अंतर्गत जनपद का लक्ष्य सोलह हजार तीन सौ इक्यानवे है, जिसके सापेक्ष पंद्रह हजार दो सौ बासठ आवास हमारे कंप्लीट हो गए हैं। इन आवासों के लाभार्थियों को कुल एक लाख बीस हजार रुपये धनराशि दी जाती है तीन किस्तों में। पहली किस्त के रूप में चालीस हजार, दूसरी किस्त के रूप में सत्तर हजार और तीसरी किस्त के रूप में दस हजार। साथ ही साथ आवास के स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत लाभार्थी को बारह हजार रुपये शौचालय निर्माण के लिए दिया जाता है, जिसमें जनपद में पाँच हजार तीन सौ पंद्रह शौचालयों का निर्माण अभी तक हो गया है।
ग्राम पंचायत बनाहा विकासखंड।
प्रदेश सरकार के वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट यानी ओडीओपी योजना के तहत सुल्तानपुर ज़िले में परंपरागत व्यवसाय मूंज क्राफ्ट को बढ़ावा देने की योजना जिलाधिकारी विवेक ने तैयार कर ली है। गोमती नदी के तटीय इलाके के डेढ़ लाख की आबादी वाले निषाद बस्ती के चालीस हज़ार लोग इस व्यवसाय से जुड़े हैं। वहीं बड़ौदा स्वरोजगार संस्थान ने एक कदम आगे इस व्यवसाय से जुड़े दूरस्थ इलाकों में प्रशिक्षण शुरू कर दिया है। जिलाधिकारी ने उत्पादकों के साथ कलेक्ट्रेट में बैठक की। जिलाधिकारी विवेक ने बताया कि शासन द्वारा एक जिला एक उत्पाद के अंतर्गत सुल्तानपुर ज़िले को मूंज क्राफ्ट के लिए चयनित किया गया है। उन्होंने कहा कि इस व्यवसाय से जुड़े लोगों द्वारा बनाए जाने वाले उत्पाद की गुणवत्ता को कैसे बढ़ाया जाए ताकि मूंज क्राफ्ट उत्पाद को अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में स्थान मिल सके।
का उत्पादन होता है और करीब 126 गाँव हैं जो नदी के किनारे बसे हुए हैं। उनमें परंपरागत रूप से यह कार्य व्यवसाय किया जाता है। उसी को बढ़ावा देने के लिए आज बैठक बुलाई गई थी। तमाम गाँवों से लोग आए हुए थे। उनकी मुख्य मांग रही कि प्रशिक्षण उनको दिया जाए। अभी बात बनाकर वो लोग मंडियों में बेचते हैं, जिससे ज़्यादा प्रॉफिट तो नहीं हो पाता है। अगर अच्छी ट्रेनिंग दी जाए और गुणवत्ता परक सामानों को बनाया जाए।
उपायुक्त उद्योग केंद्र सुबीर सरकार ने बताया कि गोमती नदी के किनारे 126 ग्रामों के लोग मूंज क्राफ्ट व्यवसाय से जुड़े हैं। इस व्यवसाय को जनपद में और विकसित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि एक जिला एक उत्पाद योजना के तहत इसका चयन करने के बाद अब प्रशासन इससे जुड़ी चीजों को और आसान बनाएगा।
में आपको वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट का मूच क्राफ्ट का विधिवत हर बिंदु पे आपने वहाँ पे सुना। उसी उसी तारतम्य में हम जनपद में मूच क्राफ्ट की ट्रेनिंग विभिन्न संस्थाओं से, ये, ये पर्टिकुलर जहाँ मैं खड़ा हूँ ये आरसेटी के माध्यम से बैंक ऑफ बड़ौदा स्वरोजगार के माध्यम से ट्रेनिंग प्रथम इस जिले में स्टार्ट हुआ है और ये ट्रेनिंग इतना अच्छा हो रहा है इस गांव में, मतलब इसकी तारीफ जितनी भी की जाए उतना कम है। महिलाओं का यहाँ बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट दिख रहा है, उत्साहित हैं और अगर ये ट्रेंड हो जाती हैं और इनका प्रोडक्ट ये बनाना शुरू कर देती हैं और वो प्रोडक्ट मार्केट में चला जाएगा तो निश्चित रूप से इनका जीवन स्तर, इनके गांव का जीवन स्तर, इनके परिवार का जीवन स्तर उठेगा। यह एक जनपद एक उत्पाद के तहत मूच क्राफ्ट सुल्तानपुर का चयनित है और उसमें हम लोग जगह जगह गांव-गांव जा करके विभिन्न प्रकार से लोगों को आकर्षित करने का।
जिला प्रबंधक कौशल विकास मिशन मूंज क्राफ्ट का प्रशिक्षण ले रहे लोगों ने बताया कि शांति देवी ने बताया नए प्रशिक्षण से आमदनी बढ़ने की उम्मीद और बढ़ गई है। मुख्यमंत्री योगी की मदद के बाद अब गाँव की महिलाओं ने अपनी गरीबी दूर करने का संकल्प ले लिया है। पतंजलि योग सेवा संस्थान के अध्यक्ष व योग गुरु स्वामी बाबा रामदेव का तीन दिवसीय निःशुल्क योग चिकित्सा एवं ध्यान शिविर का आयोजन आजमगढ़ जनपद की आईटीआई मैदान में सुबह पाँच बजे से सात बजे तक किया जा रहा है, जिसमें बड़ी संख्या में बुजुर्गों सहित युवक और महिलाएँ प्रशिक्षण ले रहे हैं। आजमगढ़ जनपद में 16, 17 और 18 मई तक आयोजित इस शिविर में दूसरे दिन योग गुरु स्वामी बाबा रामदेव के द्वारा योग के विभिन्न योग मुद्राओं और ध्यान का लोगों को प्रशिक्षण दिया गया। योग प्रशिक्षण व ध्यान शिविर के पहले स्वामी बाबा रामदेव ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमने नौ वर्ष की आयु से योग करना शुरू किया। अभी तक हमने देश दुनिया की लगभग 20 लाख किलोमीटर तक की यात्रा की है। 10 करोड़ लोगों को प्रत्यक्ष रूप से शिविरों में योग सिखाया है और आज हम इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि बिना दवा के व्यक्ति स्वस्थ नहीं रह सकता, बल्कि योग से निरोगी भी हो सकता है।
हमने पूरे देश में और दुनिया में यात्रा की है। करीब 10 करोड़ लोगों से ज्यादा को प्रत्यक्ष रूप से शिविरों में हमने योग सिखाया और आज हम इस निष्कर्ष पर पहुँचे हैं कि बिना दवा के व्यक्ति अब स्वस्थ ही नहीं रह सकता। जो काम नहीं हुआ वो काम हमने योग से करके दिखाया।
इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।